जहां आज हम सब घर में हैं और कोरोना के प्रकोप के थमने का इंतज़ार कर रहे हैं। क्या आपको पता है कि हमारे janjgir में आसपास क्या हो रहा है? सभी गाड़ियां बंद है और प्रदूषण स्तर में इस हद तक कमी आई है कि अगर आप थोड़ी मेहनत करेंगे और छत में चढ़ के देखेंगे तो आपको नज़र आएगा दूर दूर तक फैला नीला आसमान। वैसे तो मई का महीना चल रहा है और इस समय सबसे ज़्यादा धूल उड़ती है हमारे janjgir में। तीन चार मीटर के बाद ही पीली रोशनी और बहुत ज़्यादा धूल और इरिटेशन हमें आसपास फील होता है। लेकिन जब भी आज मैं छत पे चढ़ती हूँ, मुझे नज़र आता है सिर्फ नीला आसमान। शायद आज हम कचरा बिखेरने बाहर नहीं निकले हैं तो बिखर रही है ये साफ़ हवा। पता है क्यों? शायद हवा में धूल थोड़ी सी कम हो गई है। जहाँ आज सब कुछ थमा हुआ सा है, हमारी janjgir की हवा खुद की मरम्मत कर रही है। बैठिए और ध्यान से सुनिए, शायद आपको नहर के पानी की आवाज़ और झिंगुरों की आवाज़ सुनाई देगी। ऐसा लगता है जैसे समय में हम पीछे जाके 2002 के janjgir में पहुंच गए हैं। कोरोना आज हमारे लिए श्राप ज़रूर बना हुआ है, लेकिन प्रकृति के लिए ये वरदान साबित हो रहा है और हमें भी प्रकृति को साथ लेकर चलना है, उसके खिलाफ नहीं। उम्मीद है आप घर में रह के प्रकृति की मरम्मत करने में सहायता करेंगे। और जब हम इस चीज़ से बाहर आएंगे तो इस हवा को ऐसे ही साफ बनाए रखेंगे।